वेलकम बैक तो अनधर वीडियो एंड आज की वीडियो हम लोग फिर से एक बार राइड करने वाले फिर से मतलब यह है जिसने इसका राइडिंग रिव्यू और इसका एक फुल रिव्यू वीडियो नहीं देखी लिंक इन डिस्क्रिप्शन जाके देख लो एंड आज फिर स आप से क्या है इसका एक experience मेरा मैं उसको आपके शाहर करने वाला हूं और यह कितनी पावर्फुल बाइक है यह भी मैं बताने वालों बहुत लोग कहते हैं जो बैटरी वाली बाइक होती है इन फैक्ट मेरे मतलब नो में ही कई लोग ऐसे हैं जो कहते हैं कि बैटरी वाली में बाइक है वह ज़ादा प्वार फुल नहीं होती तक इसके पावर्फुल के बारे में आपको अपसे बात करूंगा क्योंकि मैंने जो खुद experience किया हुआ उसके बारे में ही मैं आप से बाहत करूंगा अच की वीडियो में एंड six month में क्या-क्या इसके अंदर changes हुए है and क्या-क्या भाई पहले क्या था अभी क्या है या बाहर से कुछ इंस्टॉल करवाया इन सब चीजों के बारे हम लोग बात करने वाले हैं so let's ride मेरे को अब एक वाले हैं इसको एक वर राइड करूँ छे महीने बाद का फील क्या आता है एक न्यू जब एक नई बाइक नई बीस लेते हैं तो क्या फील आता है और six month के बाद अगर हम उसी चीज को राइड करते हैं एक तो बाई देखो यह थोड़ा गंदा है इसके उपर मज जाना ए अब चली बारीश का मौश्रा मैंना तो फिर गंदी तो होई जाती है ठीक है इसको इग्नोर करना एंड शो अभी यह ओन है इसको मैं आफ कर देता हूं जिसने इसकी की नहीं देखिए फरस्ट अफल मैं आपको इसकी की दिखा देता हूं एक बार इसकी जो रिवाल्ट करते करते हैं मैं आप से आज बात करेंगे अभी मैंने रोड पर रोग रखी है एक्षरी मैं थोड़ा बहुत जलूरी काम से जा रहा था तो माइन में यह आया क्यों ना एक वीडियो बना लिए आपके लिए जो शिक्स मन्त के बाद मैं अगर इसको राइड कर रहा हूं त कि यह कुछ देखने के लिए ऐसी मीज़ेगी इसका वैसे को यूज सोता है नहीं यूज होता है बहुए रेर केस में उसका यूज होता है कौन करने के लिए लिए कुछ चीजा को लिए अगार करने के लिए बहुट सी चीजे मोग से थ perseternom & lets इसको इसको स्टर्ट करने के कि आम एक कुछ भी नहीं करना है निहें यह करना है लोके बंटन ये रहा अनलाक करने का बटन यह रहा कि और ए गड़ किया कि चलो तो मैं एक बार हम इसको राइड करते हैं देखते हैं वह इसको कर लेते हैं सही एंड यह भाई कुछ इसका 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 जो पूस्चर आता है वह कुछ इसा आता है देख लो और आब वह सारी निकली जाता है तो बहुत सारी इंडकेशन दे रखें आगर आप देखो गया इसके अधर आपको बाशारी शीज आती है नई चीज जो आती है आशकल की भाई को मैं आरी इसमें इसमें भी आई हुई आगर आपका स्टैंड लगा हुआ आई न तो यह बिल्कुल भी आगे नहीं बड़ेगी देखो बिलकुल भी वर्क नहीं करेगी एक सेलेटर लेगी बट आगे नहीं देखो अब बहुत इसली अराम से जाएगी देखो आगे तो वाइस हम राइड कर रहे हैं रिवाल्ट की एक ऐसी बीस्त जो कि मार्केट में आके उसने मतलब बहुत अच्छी मार्केट वैल्यू एक जो क्रियेट की थी ना एक वैल्यू फोर मनी जो एलेक्टिक बाइक लोग लगभग यहे गवाइष राइड आट है मैरे मम्में त बाए इसका या सिर्फ कशन मेरे हो रहा जिसन देखते हैं नहीं तो क्यूंकी हम लोगा चलते चलते ही बात करने वाले एंड चलते बात करने का मज़ए ही कुछ हर होता है आपको यहां देखने के लिए मिल जाएंगे मीटर इसका काफी कूल है डिजीटल मीटर है पूरा फुली डिजीटल एक सेंसर है अगर आप देखोगे न तो इसके अंदर एक आपको सेंसर मिल जाएगा अगर जैसे रात होती है या फिर हम किसी ऐसी बेस्मेंट के अंदर गए यहां पर अभी खड़ी होती है पार्किंग में थोड़ा बेस्मेंट टाइप है तो वहां लगाने के बादेना सेंसर में लाइट जल जाती है तो ऐसा कुछ निया में कि लाइट जलानी पड़ेगी तो लाइट जलेगी अभी यहां पे मीटर की लाइट बंद है जैसी इस या फिर थोड़ा दे रहा होगा लाइट जल जाएगी इसमें बहुत सारी चीजे यार ऐसी दिए ना जो की मतलब है एक अपर लेवल है वेली फॉर मनी है बैटरी वाली बाइक मतलब जिसे लेक्ट्रिक बाइक कहते है और इस आपको है ना पान से छे साल किसकी गैरेंटी भी मिल जाती है बैटरी की अलग है यह बुके रिया करने होजाताएय की लेना होगा क्या आख़ा कर रहा है विंट्र scrutiny बड़ी यह inline मैं आया कि हाँ है एक अच्छी हो रही है इतना अच्छाए रहा है कि वही चीज है जो उस दिन राइडडि किया औक कैसा फील है कैसा क्या है सब कुछ एड अब इसका ब्रेकिंग चेक कर लेते हैं इसकी जो न्सक्राइब करें आघे भी और पीछे भी दिस ब्रेक मिल जाएंगे विट ईबियर जाएग तो फिर इसका तो मज़ा अलग है एंड आपको भाई अपसाइड डाउन सस्पेंशन इसके लिए देखने के मिल जाएंगे और आपसाइड से दिख रहा होगा आपको सिल्वर कलर का मिल जाएगा आपसाइड डाउन मतलब क्या रेशिंग के लिए या फिर लीन करने के लिए अगर आपको देखो अभी खाली रोड है तो या प्लीज आप लोग ट्राई मत करने लगना खाली रोड है एक दो भाई के अरिये तो वह तो मैं सीसे में देख ले रहा हूं अभी एक बाई के अपने पीछे तो अगर आप इसको ऐसे करके चलाओगे ना या फिर आप इसको र राइड कर रहे हो कैसा फील और सब कुछ उसके बाद ही मैं आप से बात कर रहा हूं तो इसके अंदर एक चीज और है अगर एक शीलेटर जो होता है ना जिसे हम कहते है ने थाटल अगर देने के बाद हमने छोड़ दिया रही है थाटी की स्पीड से ही स्पीड पगड़ती है ऐसा नहीं कि स्टार्टिंग से आपको फील होगा ठीक है तो इसका ब्रेक काफी कूल है और देख रहे हूं मिरर पीछे वैसे मिरर निकालने के बाद अच्छी नहीं लगती इतनी बट मिरर के साथ क्राफी कूल लग रही है तो इसके अंदर है ना बहुत सारी ऐसी चीज से ब्लेंगा और फस्ट मोड में कितनी जाएगी से चाने मोड में कितनी में क्लियाईगी यह किलो मीटर स्काइए WE यहां पर देखने के लिए मिल जाएगा मतलब इश्याली है मतलब से लिता इस हना Crist तो जो फ़िकाफ जो इसानाफ फील होता है And Third Mode में भी अगर आप देख़ोगे तो थाहत यहां पे दिल क्लास वाले बंदों का बता रहें कि भाई देखो सुपर भाईक बहुत मुस्किल होती है एंड जिसको पैटरोल का भी खरचा लगता है कि बहुत ज्यादा होता है बहुत रहे हैं ज़िक में फुल हो जाती थीन से चार गंटे में फुल मिल जाएगी एंड एक सो तीस किलोमेटर चली जाती है डेड़ सो कंपनी बताती है कि हम फ़ीड़ सो का एवरेज जो है वन फिफ्टी का आवरेज आपको यह देगी एक बार फुल चार्ज होने में बट ऐसा नहीं है वन थर्टी के अप्रॉक्स यह चली जाती है ठीक है अपसाइड डाउन जो कि बीना प्रॉब्लम के आना जाना और टाइम पर चार्ड जो जाना मतलब अभी तक शिक्स मन्त के अंदर नहीं यह शोरूम नहीं गई है बस एक बार स्टार्टिंग में फर्स सर्विस के लिए गई थी लेकिन उसके बाद अभी तक शोरूम की ज़रूरत इसको पड़ी न थो फोना कमी किया कमी है कैसी है कितने की निया ना इसकी की पड़्रिएक बीड़ी अई आप discussion चैक करने के बाद आपको wait 2017 cprick करने के बाद अब को खुदी समझ में आ जाएगा कि किया चीज आज का यह ना भी पैटरी बाइक का मतलब एक रुपए घड़ी आता है तो ऐसे कोई घटना भी नहीं कहते हैं यह बाई चार्ज करो इसको और 130 किलो मेटर बीना सोचे समझे लेके जाओ और ऑसके अंदर में अगर आप देखो यह पे आपना काई चीज़ें है इसके अंदरब एक अनुसकर at एंद है तो जो है हमारा subscriber है friend है जो भी कहलो आप नू में यह तो उन्हों ने मतलब चेक करके यह मेरे को बताया है कि टीरो के करने के बाद जीरो जब इसकी बैटरी पूरी लो हो जाती है ना उसके बाद भी उन्होंने 8 km 8-9 km इसको राइड किया एक्चुली ऐसे भी नहीं अब भगने की बात करोगे आप कि कितनी स्पीड में जाती है तो स्पीड तो स्लो बहुत स्लो हो जाती है बट ऐसा होता है कि बिल्कुल खतम नहीं होती धीरे जैसे अभी जैसी स्वीड हो चल रही से इतनी दीरे चलेगी 20-25 की स्वीड में तो काफी 809 km उन्होंने कोई ऐसा कहीं पर मतलब रोड पर जाके या फिर कहीं फास गया असा नहीं उन्होंने यह मतलब खुद चेक किया इस चीज़ को कि जीरो किलोमेटर भी चलती है क्या त किसी भी चीज में देख लो ना हर चीज में है तो इसको देखती है पब्लीक अट्रेक्ट करती है यह बाइक वाले भी यह जा रहे है इन्होंने भी इस पर मतलब एक आई-केचर होता है ना वह अट्रेक्शन है लोगों का लोग देखते हैं कि कौन सी बाइक है जिनको नही आछ प्रक्षेस समझे ले लो वीडियो देखने के बात अगर समझ में आता है तो ठीक है जास अब भी बाई देखो अगर वीडियो पसंद आ यह लाइक करो सुब्सक्राइब करो एंड शेयर भी कर दो और इसको साइड में रोकते हैं फिर आप छोटी सी एक बात और कर ले आधी साइड लगाते हैं and मैं बताता हूं मेरे को कैसा लगा इसको राइड करने में क्या एकस्पीरेंस हुआ भी मेरे को अभी मैंने इसको राइड किया and ब्रेकिंग कैसी है सब कुछ देखो मैं आपको बता रहे हूं एक दम यह पावर बटन है यहां से बंद हो गई वाली बाइक है रिवाल्ट वीफोर एंड ब्लैक कलर कि अभी हमारे पास ठीक है इसको मैं आपको बता दिया है एक वीडियो यह हो गई इसमें कुछ गड़बड है या फिर कुछ कमी हो गई ऐसा भी नहीं फील हुआ अपसाइड डाउन सस्पेंशन मिल जाएंगे ठीक है आपको मतलब पूरा फील आएगा सिटिंग कमपटेबल बस थोड़ी सी हाड है सिटिंग कमपटेबल थोड़ी सी हाड है यह आप देखो य ए्वटोड़ी ईस्थाइबल